So hey guys welcome back to your own channel. तो यार आज की वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगे AFPI की JOINING INSTRUCTIONS। तो यार आप में से बहुत लोगों के मुझे कमेंट आए, बहुत सिलेक्टेड AFPIANS के भी मुझे कमेंट आए कि भैया आपने हर चीज़ पे वीडियो बना दी है, एक वीडियो JOINING INSTRUCTIONS पे भी प्लीज़ बना दो। तो लो यार ये JOINING INSTRUCTIONS पे वीडियो है। अब यहाँ पे टेंथ AFPI course लिखा है, तो यार ये जो वीडियो है वो इलेवेंथ के लिए भी वैलिड होगी, ट्वेल्थ AFPI course के लिए भी वैलिड होगी और अपकमिंग जो भी कोर्स है सारों के लिए वैलिड होगी। माइनर चेंजेस आ सकते हैं और वो हम बाद में भी देख लेंगे। बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो सेम रहेगा। तो यार सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले यार मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि यार बीच में छोड़ दोगे तो हाफ नॉलेज आएगी और half knowledge is always very dangerous. आपको कई चीजें पता नहीं लगेंगी और कई चीजें बीच में ही रह जाएंगी। तो यार इसीलिए वीडियो को एंड तक प्लीज देखना। अब यार शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यार जो भी सिलेक्टेड AFPIANS हैं उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। यार आपने ये प्रूव कर दिया है कि hard work always pays off. तो यार इसी के साथ शुरू करते हैं। जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं अकेडमी की। जनरल इंस्ट्रक्शंस में भी अकेडमी आपका हार्टिएस्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस करती है। वो भी कहती है कि आपने प्रूव कर दिया है कि आप एक afpian बन सकते हो और यार आप अब मेंबर हो 148 nda course की। 148 nda course क्या है? अब यार जो भी nda का एग्जाम देता है ना उसे एक कोर्स अलॉट किया जाता है। तो यार जैसे हमने nda का एग्जाम देना है तो हमारा 146 nda course है, ऐसे ही सिमिलरली आपका 148 nda course है। तो यार इस, इस चीज को आपको याद रखना पड़ेगा। अब यार आगे बात करते हैं। अब अकेडमी में जो आपके अगले दो साल रहने वाले हैं वो पूरा आपको ग्रूमिंग करेंगे national defence academy के लिए। इसमें आपकी अकेडमिक ट्रेनिंग, फिजिकल ट्रेनिंग और बहुत सारी ट्रेनिंग होगी। तो यार आपको बहुत मजा आएगा। अब यार जो रूटीन होता है वो हाँ बिजी होता है पर बहुत ही एंजॉयमेंट वाला भी होता है। आपके न्यू कॉन्टैक्ट्स बनते हैं, न्यू रिलेशंस बनते हैं और आपको लाइफ स्किल्स के बारे में बहुत पता लगता है। तो यार ज्वाइनिंग करते वक्त आप जब ज्वाइन कर लोगे तो आपको एक कैडेट के नाम से जाना जाएगा। अब यार जैसे आपका नाम अनिकेत कहोल था तो अब आपका नाम अनिकेत कहोल नहीं है, अब आपका नाम कैडेट अनिकेत कहोल है, ठीक है। तो अकेडमी को अकेडमी ज्वाइन करते ही आपको एक कैडेट नंबर दिया जाएगा और एक स्कॉन दिया जाएगा। अब स्कॉन क्या होती है? स्कॉन यार ये होती है जब आप ज्वाइन करते हो ना तो आपको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। अब तीन स्कॉन्स हो गई हैं, अल्फा, ब्रावो और चार्ली। अब ये अकेडमी की तीन डिवीजन्स हैं, इनमें इंटरस्कॉन मैचेस होते हैं ताकि हमें लीडरशिप स्किल्स के बारे में भी बहुत सारी चीजें पता लगें। तो यार आगे लिखा है कि एडमिशन जो आपको ग्रांट की जा रही है वो प्रोविजनल है। प्रोविजनल मतलब अभी के लिए दी जा रही है, बाद में आपसे ली भी जा सकती है। प्रोविजनल इसलिए क्योंकि आपने अभी अपने टेंथ क्लास रिजल्ट्स नहीं दिए, तो अगर आप टेंथ क्लास नहीं पास कर पाते तो आपको अलाउ नहीं किया जाएगा ट्रेनिंग करने के लिए अकेडमी में। तो यार ट्रेनिंग की बात करते हैं। अब यार अकेडमी का एक क्लियर एंड फोकस्ड एम है जो भी चीज़ nda के रिलेटेड है, national defence academy के रिलेटेड है, वो सारी चीज़ें आपको सिखाई जाएंगी। अब ट्रेनिंग में आपकी अकेडमिक ट्रेनिंग भी होगी, एक रिप्यूटेड स्कूल में होगी। रिप्यूटेड स्कूल का नाम है शैमरॉक सीनियर सेकेंडरी स्कूल, बहुत अच्छा स्कूल है। तो यार इसी के साथ अकेडमिक ट्रेनिंग के साथ आपको public speaking, physical training, drill. Drill क्या होती है? ड्रिल जैसे आपकी मार्चिंग होती है ना, वैसे ही एक ड्रिल होती है। बेसिक्स ऑफ फायरिंग, आपको शूटिंग भी सिखाई जाएगी, लीडरशिप ऑफ मोटिवेशन, ये सारी चीजें आपको ट्रेन की जाएंगी। तो यार इसी के साथ अगले पेज पे आते हैं। अब अकेडमी ने आपको सर्टिफाई किया है कि आपको एक्सपेक्टेड है कि आप अपीयर करोगे सितंबर 2021 nda एग्जाम के लिए, और अकेडमी ये भी एक्सपेक्ट करती है कि आपको एसएसबी से कॉल अर्ली 2022 में आ जाएगी। अकेडमी का यार यही एम है कि सारे बच्चे सिलेक्ट हों और no deviation from this aim will be accepted. और अगर आप ये सोच रहे हो कि आप nda के साथ जेईई मेंस के लिए भी प्रिपेयर करोगे तो यार अकेडमी में ये नहीं है। No deviation from this aim will be accepted. अब चॉइस ऑफ सर्विस क्या है? अब कैडेट्स को जैसे आपकी, आपकी भी अपनी चॉइस ऑफ सर्विस होगी कि यार मैंने आर्मी में जाना है, मैंने नेवी में जाना है, मैंने एयरफोर्स में जाना है। तो वैसे यार अकेडमी का एक अपेंडिक्स है जो आप भरोगे, उसमें आपकी फर्स्ट चॉइस, सेकंड चॉइस और थर्ड चॉइस आपको देनी पड़ेगी। इसी के रिलेटेड हम बाद में भी बात करेंगे क्योंकि अपेंडिक्स के अपेंडिक्स में आपको बाद में समझाऊंगा। तो यार अगर अकेडमिक ट्रेनिंग की बात करें तो आपको प्लस वन और plus two Shamrock senior secondary school में करवाई जाएगी। इसमें आपके सब्जेक्ट्स बेसिकली वही होंगे, इंग्लिश, कोर, कंप्यूटर साइंस या फिजिकल एजुकेशन जो आपकी चॉइस पे निर्भर करता है, मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री जो कंपलसरी है। अब जो भी कैडेट या कैंडिडेट सीबीएसई स्ट्रीम में स्टडी कर रहा है और अगर उसने बेसिक लेवल मैथ्स एग्जाम दिया है तो वो एलिजिबल नहीं है। आपको स्टैंडर्ड लेवल मैथ्स एग्जाम देना पड़ेगा। स्टैंडर्ड लेवल मैथ्स एग्जाम यार वही होता है जो आप बोर्ड एग्जाम्स में देते हो। कई जो लोग होते हैं उनकी मैथ्स वीक होती हैं तो इसलिए वो बेसिक लेवल मैथ्स एग्जाम देते हैं। तो अगर आपने बेसिक लेवल मैथ्स एग्जाम दिया तो आप एलिजिबल नहीं हो। अब स्कूल यूनिफॉर्म की बात करें तो यार आप जो कैडेट्स हो आप वेयर करोगे AFPI की यूनिफॉर्म। AFPI की यूनिफॉर्म कौन सी? खाकी। मफ्ती क्या होती है? मफ्ती होती है आपकी ऊपर व्हाइट शर्ट और नीचे ब्लैक पैंट, साथ में टाई वगैरह, वो पूरी यूनिफॉर्म होती है। गेम्स रिग क्या होती है? गेम्स रिग होती है आपकी व्हाइट टी शर्ट और नीचे शॉर्ट्स। अब स्कूल बुक्स की बात करें, स्कूल बुक्स आपको स्कूल अथॉरिटी से ही मिलेगी ऑन पेमेंट, जो आप पेमेंट कर दोगे। अब स्कूल कैलेंडर, स्कूल कैलेंडर भी आपको यार स्कूल से मिलेगा। ज्वाइनिंग के बाद आपको अराउंड 15 टू 20 डेज में मिल जाएगा। स्कूल बस की बात करें तो यार आपको अब अकेडमी से स्कूल आने के लिए स्कूल बस प्रोवाइड की जाएगी, वो पूरी AFPI ही प्रोवाइड करेगा। अटेंडेंस, अटेंडेंस AFPI एश्योर करता है कि आपकी 100% अटेंडेंस रहे, पर इन केस अगर आपका कोई रीजन है, आप एब्सेंट हो, मान लो आपको फीवर है, तो आप डायरेक्टर की परमिशन के साथ लीव ले सकते हैं।
आउटडोर ट्रेनिंग की बात करें तो यार आपको फिजिकल ट्रेनिंग में भी पार्ट लेना पड़ेगा, ये आपके लिए मैंडेटरी है। आपको बेसिक पीटी टेस्ट भी पास करने पड़ेंगे और स्विमिंग आपके लिए कंपलसरी है। तो यार जो भी नॉन स्विमर्स हैं, जो आप सोच रहे हो कि यार मेरे को तो स्विमिंग नहीं आती, मैं कैसे करूंगा, तो यार हर बंदे को, चाहे उसको स्विमिंग आती है चाहे नहीं आती, हर किसी को स्विमिंग सिखाई जाएगी। बेसिक से एडवांस तक सारे कुछ सिखाया जाएगा। अब इंडोर शूटिंग रेंज भी है तो यार आपको फायरिंग के बेसिक्स भी सिखाए जाएंगे। स्पोर्ट्स की बात करें तो यार team games, individual games, boxing, martial arts, cross country running भी आपको ट्रेन किया जाता है। टीम गेम्स की बात करें तो यार टीम गेम्स जैसे हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल। अब मान लो यार अगर आपको हॉकी नहीं आती या फुटबॉल नहीं आती तो आपको वरी करने की जरूरत नहीं है। अकेडमी आपको बेसिक से सिखाती है, एक कोच हायर करती है अकेडमी हर साल और वो कोच आपको बेसिक से एडवांस तक सब कुछ सिखाता है। सिमिलरली आपके अप्लाई होता है इंडिविजुअल गेम्स के लिए, बॉक्सिंग के लिए। क्रॉस कंट्री रनिंग क्या होती है यार, जैसे आपकी मैराथन होती है ना, वैसे ही अकेडमी में क्रॉस कंट्री रनिंग होती है। क्रॉस कंट्री रनिंग में सारे कैडेट्स भागते हैं और जो फर्स्ट सेकंड फर्स्ट टेन आते हैं उन्हें प्राइजेस भी मिलते हैं। ड्रिल, ड्रिल जैसे यार मैंने आपको पिछले पहले भी बताया कि ड्रिल होती है आपकी मार्चिंग, ये भी बहुत एसेंशियल कंपोनेंट है आपकी ट्रेनिंग का, ये आपको बेसिक से एडवांस तक सारा कुछ सिखाया जाएगा। इंडेमनिटी बॉन्ड क्या होता है यार, इंडेमनिटी बॉन्ड वो होता है कि आप अकेडमी से पूरी तरह लिंक्ड हो। वो भी चीज के हम बारे में बात करेंगे, अपेंडिक्स सी में है तो लास्ट में मैं सारे अपेंडिक्स के बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा। अब अगर यार हम फाइनेंसेस की बात करें तो जो आपकी ट्रेनिंग है ना इंस्टीट्यूट में वो हाईली सब्सिडाइज्ड है पंजाब गवर्नमेंट से, मतलब आपको कोई भी फीस पे नहीं करनी पड़ती। आपको सिर्फ जो फीस पे करनी है वो आपके स्कूल फीस होगी। जो स्कूल फीस की बात करें तो यार आपकी फर्स्ट ईयर की जो फीस है वो 48,000 है। ये तीन इंस्टॉलमेंट्स में डिवाइड की गई है, आप इसको देख सकते हो। पॉकेट मनी, अब यार पॉकेट मनी के लिए, पॉकेट मनी के बारे में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। तो यार क्या होता है, आप ना हर सिक्स मंथ्स में अकेडमी को थ्री थाउजेंड रुपीज पहले ही दे देते हो और अकेडमी क्या करती है, वो आपका स्टोर करती है थ्री थाउजेंड और मंथ के स्टार्टिंग में, हर मंथ के स्टार्टिंग में आपको फाइव हंड्रेड रुपीज दिए जाते हैं ताकि आप स्पेंड कर सको। AFPI की कैंटीन में स्पेंड करो या बाहर लिबर्टी पे स्पेंड करो, वो आपकी मर्जी होती है, पर आपको फाइव हंड्रेड मिलते हैं। इसके साथ यार अगर पॉकेट मनी आप एडिशनल कैश भी जरूर रख सकते हो, वो कोई उसमें, अ, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। सिक्योरिटी डिपॉजिट, अब यार सिक्योरिटी डिपॉजिट क्या है, आप जब अकेडमी ज्वाइन करोगे ना तो आपको ट्वेंटी थाउजेंड अकेडमी को एज ए सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ेगा। अब ये सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको रिटर्न कर दिया जाएगा जब आपकी ट्रेनिंग दो साल की ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी।
अब क्या है, आपको जब अकेडमी ज्वाइन करनी है तो आपको दो बैंक ड्राफ्ट्स देने पड़ेंगे। पहला बैंक ड्राफ्ट है आपका 26,500 का, उसमें ये ये चीज़ें इंक्लूडेड हैं। 20,000 आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट है, 3,000 आपका पॉकेट मनी है और 3,500 आपका स्कूल बुक्स के लिए। सेकेंड इंस्टॉलमेंट जो सेकेंड बैंक ड्राफ्ट जो आप दोगे वो 16,000 का है, उसमें आपकी स्कूल फीस इंक्लूडेड है। तो यार सब्सिडी, अब सब्सिडी क्या है, जो अफोर्ड नहीं कर पाते उनके लिए भी पंजाब गवर्नमेंट सपोर्ट करती है। तो अगर आप इस कैटेगरी में आते हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, आपकी स्कूल फीस भी सारी रिमिट हो जाएगी। अब अगर हम बात करें लिनन और क्लोथिंग की, तो यार अकेडमी आपको कुछ चीज़ें खुद से भी लाने के लिए कहती हैं। अब जैसे ये चीज़ें जो रिक्वायर्ड चीज़ें हैं ये आपकी लिखी हुई हैं। यार मैंने ये सारी चीज़ों के ऑलमोस्ट सारी चीज़ों के बेस्ट अफोर्डेबल लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, क्योंकि यार अब लॉकडाउन चल रहा है तो आपके लिए बाय करना भी यहाँ पे, आपके लिए मार्केट में भी बाय करना मुश्किल हो सकता है। तो इसलिए मैंने यार अमेजोन के बेस्ट अफोर्डेबल कॉस्ट के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप वो हर चीज़ को देख सकते हो और अपने इच्छा अनुसार बाय कर सकते हो। अब यार इसके साथ मैं दो चीज़ें और इंक्लूड कर लूँ जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ है अलार्म क्लॉक, दूसरी चीज़ है राउंड हैंगर क्लिप। ये दो चीज़ें इस लिस्ट में नहीं लिखी गई, आप अगर ले आओगे तो ये बहुत अच्छा रहेगा। तो यार कईयों का बहुत डाउट होता है कि क्या हमें अपने कपड़े खुद धोने पड़ते हैं। तो यार ऐसा है कि लॉन्ड्री हर वेनसडे और संडे आती है अकेडमी में और आप उन्हें अपने क्लोथ्स दे सकते हो। अब यार यहाँ पे जैसे क्वांटिटीज लिखी है ना, तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि आप जितनी, जैसे ये क्वांटिटीज लिखी है ना, कहीं दो लिखी है कहीं एक लिखी है, तो उससे एक एडिशनल जरूर लेकर आए, क्योंकि आपको पता नहीं होता कि अकेडमी में कब आपको एक एक्स्ट्रा सेट की जरूरत पड़ जाए। तो यार ये जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये नोट कर लो। आपका जो स्मॉल लोगो या डिज़ाइन है वाइट टी शर्ट पे या WHITE SOCKS पे, ब्लैक शॉर्ट्स पे, वो एक्सेप्टेबल है, पर ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। टॉयलेटरी आइटम्स जो हैंगर्स बकेट्स हैं वो अवेलेबल है टक शॉप पे, पेमेंट पे, पर आप, मैं रिकमेंड करता हूं कि आप ये खुद अपने से ही लेकर आएँ। बेडिंग आइटम्स है वो अकेडमी प्रोवाइड कर देगी। अब यार इसमें एक और चीज़ है, सॉक्स के बारे में लिखा हुआ है। अब जो सॉक्स है ना, सॉक्स आपकी प्रॉपर सॉक्स होनी चाहिए, ऐसी सॉक्स नहीं होनी चाहिए जो शूज़ के नीचे तक ही ख़त्म हो जाए, समझ रहे होंगे आप। तो यार ये एक्सपेक्टेड है कि आपकी यूनिफॉर्म जो है, जैसे आपकी खाकी है, वो रेडी हो जाए फ्यू वीक्स में। अब यार वो डिपेंड करता है, जैसे हमारे में एक मंथ लग गया था, आपके डिपेंड करता है कि कितना टाइम लगेगा। डिसिप्लिन की बात करें तो अकेडमी स्ट्रिक्टली अबाइड करती है डिसिप्लिन पॉलिसी को जो हमारे डायरेक्टर सर ने लिखी है। इस डिसिप्लिन पॉलिसी में सबसे पहला पॉइंट ये है, पोजेशन ऑफ मोबाइल फोन्स। यार एक बात ये ध्यान से देख लो कि अकेडमी में मोबाइल फोन्स रखना स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है, इट्स अ क्राइम। अगर आपके हाथ में मोबाइल फोन दिख गया बिना परमिशन के तो आपको अकेडमी से रेस्टिकेट कर दिया जाएगा on the spot. Academy strictly non possession of mobile phones को सपोर्ट करती है।
दूसरा डिसिप्लिन पॉलिसी यार क्या है, आपको ये तो यार बेसिक्स ही हैं, no consumption of liquor, no smoking, no driving a car. तो यार ये आप चीज़ें पढ़ सकते हो। अब कई लोगों को लैपटॉप्स का थोड़ा इश्यू होता है कि यार हमें लैपटॉप से भी वर्क करना है, तो यार अकेडमी आपको परमिशन देती है कि आप अपने लैपटॉप्स लेकर आओ, पर आपके लैपटॉप जैसे आप लेकर आते हो तो आपको स्कॉन कमांडर्स को, स्कॉन कमांडर्स क्या होते हैं, जो बेसिकली जैसे आपके अल्फा ब्रावो चार्ली स्कॉन है ना, उनके जो कमांडर्स, उनके जो हेड होते हैं उनको स्मॉन, स्कॉन कमांडर्स कहा जाता है। तो आप जैसे ही लैपटॉप्स लेकर आओ आपको स्कॉन कमांडर्स को हैंड ओवर करने पड़ेंगे अराइवल पे ही, और उनकी सुपरविजन पे ही आप यूज कर सकते हो। बाकी जो साइबर कैफे है इंटरनेट फैसिलिटी के साथ अवेलेबल है इंस्टीट्यूट की लाइब्रेरी में। म्यूजिक सिस्टम्स है यार, अब कईयों को होता है मैं स्पीकर लेकर जाऊंगा अकेडमी में, लार्ज वॉटेज के स्पीकर्स नॉट अलाउड है, पर अगर आप एक बेसिक म्यूजिक प्लेयर, छोटा म्यूजिक प्लेयर लेके जाएं तो वो एक्सेप्टेबल है। ऐसा लेके जाएं कि आपके एडजेसेंट कैबिन में कोई डिस्टर्बेंस ना हो। तो यार cadets are not permitted to keep cash in excess of rupees five hundred जो आपकी पॉकेट मनी होती है, पर आप इमरजेंसी के लिए रख सकते हैं। होम सिकनेस की बात करें तो यार ये तो ऑब्वियस ही बात है। अब जैसे कई कैडेट्स, आप में से कई कैडेट्स आएंगे, उनको फर्स्ट डेज में होम सिकनेस हो सकती है। होम सिकनेस यार ये होती है कि आपको घर की याद आना, बेसिकली यही होता है। तो इस पे आपको वरी नहीं करना है। आपके जो बडी है, अब बडी और ओवर स्टडी की भी बात मैं बता देता हूँ। अब जैसे यार आप अकेडमी ज्वाइन करते हो ना, तो आपको एक बडी अलॉट किया जाता है। बडी क्या होता है, आपके ही एक कोर्समेट, जैसे आप टेंथ कोर्स में है तो आपका ही एक टेंथ कोर्स का फ्रेंड होगा जो आपके एडजेसेंट कैबिन में रहता होगा, तो वो आपको सपोर्ट करेगा। ओवर स्टडी क्या होता है कि जैसे यार आप अकेडमी ज्वाइन करते हो ना, तो हर आपको, आप जैसे हर जूनियर को एक उनका सीनियर अलॉट किया जाता है जो उनको हेल्प करता है टू गेट कंफर्टेबल और settle down well in the new environment. तो आपसे इंटरेक्ट करते हैं सीनियर्स और आपकी एवरी थिक एंड थिन में आपकी हेल्प करते हैं। अब तो अगर हम बात करें ऑनर कोड की, तो यार ये ऑनर कोड है अकेडमी का, ये तो यार आपको याद होना ही चाहिए। अकेडमी ज्वाइन करने से पहले मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि यार आप ये ऑनर कोड ज़रूर याद करें। सिमिलरली यार ऑनर कोड के साथ सेकुलर करेक्टर ऑफ इंस्टीट्यूट है, अकेडमी किसी भी रिलीजन वगैरह वाली बातों को सपोर्ट नहीं करता है। डिस्कशन ऑफ रिलीजन या पॉलिटिक्स अकेडमी में स्ट्रिक्टली फॉरबिडन है। अब सिमिलरली यार मस्टर, मस्टर क्या होता है यार, मस्टर जैसे आप बेसिकली असेंबली होती है ना आपके स्कूल में, आप प्रेयर करते हो, वैसे अकेडमी में हम मस्टर कहते हैं। तो यार ये भी मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि आपको अकेडमी ज्वाइन करने से पहले याद हो।
तो यार ये जो certificate for joining the NDA ना, ये भी हम बात करेंगे in the later part of the video, क्योंकि यार ये भी चीज़ एक अपेंडिक्स में रिलेटेड है। तो withdrawal of the cadet from the institute, अब विड्रॉल का क्या मतलब होता है कि अकेडमी एक कैडेट को खुद निकाले। अगर आपने कोई फॉल्ट किया है, कोई बहुत ही मेजर फॉल्ट किया है, तो आप लायबल हो विड्रॉल के लिए। विड्रॉल का क्या मतलब होता है यार? विड्रॉल का बेसिकली ये मतलब होता है कि आपको अकेडमी से बाहर निकाल दिया जाएगा, एक तरह का रस्टिकेट कर दिया जाएगा और आप अकेडमी फिर दोबारा ज्वाइन नहीं कर सकते। तो यार इसमें भी यही लिखा है कि in case a cadet does not perform satisfactorily according to AFPI, तो उसे पहले वार्न किया जाता है, फिर उसके पेरेंट्स को इन्फॉर्म किया जाता है कि आपका कैडेट लायबल है विड्रॉन होने के लिए। तो अब कैडेट विड्रॉन किस बेसिस पे हो सकता है, किस बेसिस पे हो सकता है? तो यार पहला है अकेडमिक ग्राउंड्स। इन केस अगर आप अपने प्लस वन प्लस टू में अच्छा ना परफॉर्म करो, आप अपने स्टडीज पे ध्यान ना दो, आप फेल होते रहो, तो आपको विड्रॉल कर दिया जाएगा। सिमिलरली आउटडोर ट्रेनिंग बेसिस पे अगर आपकी बेसिक पीटी टेस्ट से नहीं क्लियर हो रहे आपके बहुत देर तक, तो फिर भी आपको वार्निंग देंगे पहले, फिर आपको जाके अगर फिर भी नहीं हुआ तो फिर आपको रस्टिकेट कर दिया जाएगा। सिमिलरली डिसिप्लिनरी ग्राउंड, जैसे मैंने आपको बताया, मोबाइल फोन्स की पोजीशन में अगर आपको देख लिया गया तो आपको स्ट्रिक्टली रस्टिकेट कर दिया जाएगा अकेडमी से। फोर्थ पॉइंट है यार मेडिकल ग्राउंड। मेडिकल ग्राउंड्स क्या है यार, इन केस अ कैडेट, जैसे आपका दो साल का पीरियड है, अब मान लो आपको कोई चोट वगैरह लगती है जो nda की गाइडलाइंस में आपको मेडिकली अनफिट बनाती है, तो अगर अकेडमी को ये चीज़ पता लगी तो अकेडमी आपको ये रिकमेंडेशन देगी कि आप अकेडमी की आगे वाली ट्रेनिंग परस्यू ना करो। सिमिलरली यार जो पेमेंट बाय कैडेट्स है, अगर आपको पेमेंट करनी पड़ेगी, बेसिकली जो अगर आप फर्स्ट मंथ में निकल जाओ तो आपको कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ती, पर अगर आप आगे चलते चलते अगले पीरियड में अगर आप अकेडमी लीव करने के बारे में सोचते हो तो आपको वो सारी पेमेंट पे करनी पड़ेगी जितनी आपकी कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग तब तक लगी है। तो वो डायरेक्टर सर आपको खुद बताएंगे। तो रेजिग्नेशन की बात करें तो यार कई कैडेट्स होते हैं जो ज्वाइनिंग के वक्त पहले फर्स्ट मंथ में होम सिकनेस के कारण या बहुत ही एक्सट्रीम प्रेशर के कारण रिज़ाइन करने के बारे में सोचते हैं इंस्टीट्यूट से। तो अगर आप में से किसी का ये मन हो तो आप डायरेक्टर सर को इन्फॉर्म कर सकते हैं और आपको सारी कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग पे करनी पड़ेगी जितना आपकी अब तक लगी होगी। तो यार ये मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ कि फर्स्ट मंथ में आपको शायद कुछ दिक्कतें आएँ पर आपको ओवरकम करना पड़ेगा। यार अब इतनी मेहनत की है तो लीव करने के बारे में तो यार आप सोच नहीं सकते।
लीव पॉलिसी, यार लीव पॉलिसी क्या होता है कि अकेडमी आपको घर कब भेजेगी। तो अकेडमी जनरली यार लीव तभी करती है जब लीव आपको तभी आपको लीव पे तभी भेजती है जब आपकी स्कूल वेकेशंस पड़ें या स्कूल में कोई हॉलीडेज आ जाएं, क्योंकि यार आपका स्कूल भी बहुत ज़रूरी है। तो वो जो भी आपकी हॉलीडेज़ होती हैं वो डायरेक्टर सर पहले ही प्रायर इन्फॉर्म कर देते हैं और आपको घर भेजने की परमिशन दे दी जाती है। अब अपेंडिक्स एफ इसके लिए इसके साथ कुछ रिलेटेड है तो वो भी मैं आपको आगे वाली वीडियो में बताऊंगा। अब अगर हम बात करें यार लीव पॉलिसी के बाद लिबर्टी की, तो यार लिबर्टी का क्या होता है? लिबर्टी यार एक बेसिकली एक रिलैक्सेशन होती है, आपको संडे को मिलती है। आप सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक कहीं पे भी घूम सकते हो। बेसिकली आप अकेडमी से बाहर जा सकते हो, लिबर्टी का यही मतलब होता है। तो यार लोकल गार्डियन क्या होता है, तो यार जैसे कहीं पेरेंट्स होते हैं जो अकेडमी से बहुत दूर रहते हैं, जैसे अमृतसर हो गया, गुरदासपुर हो गया, तो वो क्या करते हैं, अगर उनका कोई रिलेटिव चंडीगढ़, मोहाली या पंचकुला में रह रहे होता है तो वो उन्हें नॉमिनेट कर लेते हैं as a local guardian. Local guardian का क्या होता है, लोकल गार्डियन का क्या फायदा होता है कि लोकल गार्डियन आपको संडेज को मिलने आ सकता है ताकि आपके पेरेंट्स को वो इन्फॉर्म कर सके। उसके साथ भी एक रिलेटेड अपेंडिक्स है जो हम further part of the video में बात करेंगे। अब पॉलिसी है parents and local guardians meeting cadets. अब जैसे यार मैंने आपको बताया संडेज को या हॉलीडेज को आपके पेरेंट्स या लोकल गार्डियंस आपको मिलने आ सकते हैं। ये बेसिकली जो इंटरेक्शन होगी आपके रूम्स में नहीं हो सकती, कैबिन्स में नहीं हो सकती, वो होगी या एंटी रूम में। एंटी रूम बेसिकली आपने देखा ही होगा, वो टीवी रूम है अकेडमी का, टक शॉप, टक शॉप अकेडमी की कैंटीन है, ऑफिस एरिया, ऑफिस एरिया तो आपको पता ही होगा। और विजिटर्स, जैसे मैंने आपको कहा कि visitors should refrain from going to cadets cabins, cadets cadet के कैबिन में नहीं जा सकते। तो यार इनकेस अगर आपका पेरेंट या लोकल गार्डियन आपको मिलना चाहता है ऑन अ वर्किंग डे, तो वो आपके स्कॉन कमांडर से प्रायर परमिशन के बाद मिल सकता है। वैसे जनरली अकेडमी नहीं इनकरेज करती आपके विजिटर्स को आपको मिलने के लिए। तो यार अगर मेडिकल इंस्ट्रक्शंस की बात करें तो यार all cadets are expected to remain physically fit ताकि वो मैक्सिमम बेनिफिट ले पाएँ अपनी ट्रेनिंग से। पर इन केस कोई सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं कि आपको एक माइनर मेडिकल प्रॉब्लम आ गई है जिसके लिए आपको फर्स्ट एड चाहिए, तो आप वो पहले वार्डन को इन्फॉर्म कर सकते हो, और अगर ज़्यादा कुछ सीरियस है तो आप सिक रिपोर्ट भी कर सकते हो। सिक रिपोर्ट का बेसिकली क्या होता है, आपको मेडिकल ट्रीटमेंट मिल जाता है किसी हॉस्पिटल में जाके। तो ये तो था यार जो अकेडमी आपको प्रोवाइड करती है। पर अगर इन केस सिमिलरली अगर आपके पेरेंट्स चाहते हैं आपसे मिलना या आपको मेडिकल अटेंशन देना, तो स्कॉन कमांडर से बात करके आपको घर भी लेके जा सकते हैं। इन केस अगर आपको कोई कॉन्टेजियस डिजीज है तो आपको परमिशन दे दी जाएगी, आप घर जा सकते हो और अपने पर्सनल डॉक्टर से मेडिकल एडवाइस ले सकते हो।
तो यार all cadets will get the under mentioned injections from proper hospital. तो यार ये क्या है, अकेडमी ज्वाइन करने से पहले आपको एक सर्टिफिकेट देना पड़ता है कि आपने ये तीन इंजेक्शंस अपने लाइफ टाइम में लगवाए हुए हैं। तो यार बेसिकली क्या होता है, जैसे आपके बचपन में इंजेक्शंस लगे ही होंगे तो अकेडमी वही आपसे डिजायर करती है। तो अब आप ये सर्टिफिकेट्स ले कैसे सकते हो? सर्टिफिकेट्स लेने के लिए यार आपको अपने फैमिली डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और फैमिली डॉक्टर से रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी कि सर आप एक ऐसा सर्टिफिकेट बनाएं जिसमें ये लिखा हो कि मैंने ये तीन इंजेक्शंस अपने लाइफ में लगवाए हुए हैं। तो वही एक्सेप्ट करके अकेडमी आपको ज्वाइन करने देगी। तो सिमिलरली अगर आप हम एडमिशन शेड्यूल और प्रोसीजर की बात करें तो यार आपकी एडमिशन जो थी इंस्टीट्यूट में एक्सपेक्टेड थी ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को, बट अब लॉकडाउन के कारण वो एक्सटेंड हो गई है और डेट आपको अकेडमी खुद बता देगी फ्यूचर में। तो यार मैं भी आपकी बात से सहमत हूँ कि आप बहुत एक्साइटेड और ईगर हो अकेडमी ज्वाइन करने के लिए, पर यार हमें लॉकडाउन के साथ एडजस्ट करना पड़ेगा। तो एडमिशन के साथ यार आपको ये फॉलोइंग सर्टिफिकेट्स भी लाने पड़ेंगे, जो फॉलोइंग सर्टिफिकेट्स यार आपकी स्क्रीन पर है, बर्थ सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें आपको लानी पड़ेंगी विद अपेंडिसेस। और ये जो क्लास टेन पास सर्टिफिकेट और माइग्रेशन सर्टिफिकेट है ना, ये यार मैं मानता हूँ कि तब आपके इश्यू नहीं होंगे, पर बाय the time जब आपका रिजल्ट आएगा ना, आपको अकेडमी को प्रोवाइड करने पड़ेंगे, क्योंकि ये बहुत मैंडेटरी चीज़ें हैं। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आपकी जो एडमिशन है वो प्रोविजनल है, तो आपको ये सर्टिफिकेट्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे अगर आप चाहते हो कि आप अकेडमी कंटिन्यू करना चाहो। तो यार इसी के साथ ये वाली JOINING INSTRUCTIONS खत्म होती है। अब हम बात करेंगे जो मैंने आपको अपेंडिक्स के बारे में बताया था। तो यार ये अपेंडिक्स आपको खुद से प्रिंट करवा के JOINING पे अकेडमी को देने पड़ेंगे। इन अपेंडिक्स में ये सारी चीजें लिखी हैं जो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। जैसे अपेंडिक्स ए है, अपेंडिक्स ए में आप क्या करोगे, आप अपनी चॉइस ऑफ सर्विसेज बताओगे। तो जैसे आप यहाँ पे अपना नाम लिखोगे, सन ऑफ आपके फादर का नेम। तो यार यहाँ पे आप लिखोगे अपनी first choice, second choice, third choice. यार अब ये नेसेसरी नहीं है आप सारी थ्री चॉइसेस दो, पर ये मैंडेटरी है आप अपनी फर्स्ट चॉइस तो दो। यहाँ पे आपने सिग्नेचर और सिमिलरली सिग्नेचर ऑफ पेरेंट। अगर हम बात करें अब अपेंडिक्स बी की, तो यार ये वही अपेंडिक्स है जहाँ पे आपने क्लेम करना है कि मैंने यस मैंने ऑप्ट किया है स्टैंडर्ड लेवल मैथ्स को और मैं एलिजिबल हूँ अकेडमी ज्वाइन करने के लिए। सिमिलरली अब यार अपेंडिक्स सी की बात करते हैं। तो यार अपेंडिक्स सी जैसे इंडेमनिटी बॉन्ड है। अब यार इंडेमनिटी बॉन्ड का क्या मतलब है, ये अपेंडिक्स देके आप सर्टिफाई कर रहे हो अकेडमी को कि जो भी ट्रेनिंग मैं कर रहा हूँ वो मैं अपने रिस्क पे कर रहा हूँ, और अगर मेरी कोई इंजरी हुई तो अकेडमी इस केस के लिए लायबल नहीं होगी।
सिमिलरली यार जो फर्दर इंस्ट्रक्शंस है वो भी सेम इसी के बेसिस पे आगे आपको दी गई हैं। तो आप यार ये पूरी अच्छी तरह से पढ़ के साइन करके आप ये सबमिट कर सकते हो। अब अपेंडिक्स डी की बात करें तो यहाँ पे लिखा है non possession of mobile phone. अब ये अपेंडिक्स को फिल करके आप क्लेम करते हो कि मैं अकेडमी में मोबाइल फोन्स की पोजेशन नहीं रखूंगा, और अगर मैं मोबाइल फ़ोन यूज करता हुआ पकड़ा गया अकेडमी में तो I am liable to be withdrawn from the institute. मैं क्लेम करता हूं कि अगर मैं पकड़ा गया मोबाइल फ़ोन के साथ तो आप मुझे रस्टिकेट कर सकते हो। अपेंडिक्स ई की बात करें तो यार इसमें आप विलिंगनेस करते हो कि ज्वाइन nda, कि आप अकेडमी ज्वाइन करके ये सर्टिफाई करते हो कि यस मैं nda और नेविक एंट्रेंस एग्जाम के लिए ही प्रिपेयर करूंगा और वही एग्जाम के लिए अप्लाई करूंगा। मैं कोई भी फर्दर एग्जामिनेशन जो nda से रिलेटेड या आर्म्ड फोर्सेस से रिलेटेड नहीं है उन पर ध्यान नहीं दूंगा। तो यार अब हम बात करते हैं अपेंडिक्स एफ की। ये अपेंडिक्स एफ भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपके पेरेंट्स क्लेम करते हैं कि अगर अकेडमी आपको लीव देती है तो आप अकेले भी अपने घर आ सकते हो। या दूसरा केस भी है कि अगर आपको अकेडमी लीव पे भेजती है तो सिर्फ आप ये आपका बच्चा तभी घर जा सकता है जब आपके पेरेंट्स या आपका लोकल गार्डियन आपको लेने आए। तो यार मैं प्रेफर करता हूं कि आप ऑप्शन बी को टिक करें क्योंकि यार आपको पता नहीं होता कि कब आपको अकेडमी लीव दे दे। तो इन केस अगर आपके पेरेंट्स तब अवेलेबल नहीं है तो अकेडमी आपको आपकी पेरेंट्स के बिना सेंड नहीं कर सकती अगर आपने ए ऑप्शन टिक किया है। अब यार जो जी अपेंडिक्स के बारे में बात करते हैं, लोकल गार्डियन, तो यार जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपके पेरेंट्स दूर रहते हैं तो वो एक आपका रिलेटिव अपॉइंट कर सकते हैं। इन केस अगर आपका कोई रिलेटिव नहीं रहता चंडीगढ़ में तो आप ये सेक्शन को खाली भी छोड़ सकते हो। आपको क्या करना होगा, आपको ये अपेंडिक्स को प्रिंट करके एज इट इज ही रहने देना होगा, कुछ भी नहीं छेड़ना होगा। सिमिलरली यार आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स की अपेंडिक्स है, इसमें तो यार आप कॉन्टैक्ट डिटेल्स ही लिखोगे, आपका टेलीफोन नंबर, मोबाइल, ईमेल, आपके सिग्नेचर।
तो यार इसी के साथ JOINING INSTRUCTIONS का खात्मा करते हैं। और यार आपको एक बात बताता हूँ, अगर आप अब तक ये वीडियो को देख रहे हैं तो यार ये बात तो बिल्कुल कंफर्म्ड है कि आप में कुछ ना कुछ बड़ा करने का जुनून है। बस आपको क्या करना होगा, आपको कंसिस्टेंट रहना होगा और हमें जो भी हो जाए nda और एसएसबी को उखाड़ना है। तो यार इसी के साथ हम एंड करते हैं इस वीडियो को। अगर आपको कोई भी डाउट है इस JOINING INSTRUCTIONS वाली वीडियो में तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, मैं आपका आंसर ज़रूर दूंगा। और make sure you like this video and subscribe to your own channel for more such interesting updates. I will meet you soon on another video, so till then stay happy, stay fit, stay at your homes, take care. Jai Hind, Vande Mataram.